अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब किस प्रकार से बनता है उसको याद रखने की दो ट्रिक यहाँ पर आपको बता रहे हैं। पहली ट्रिक देखिए, करा रखी वस्तु अनंत पर छवि फोकस पर ही आए, परे वक्रता केंद्र से तो सी एफ बीच बनाए। सी पर रखी वस्तुगर तो सी पर छवि बन जाए और इसका उल्टा भी सही, इसको लो गठियाए। इसी प्रकार से दूसरी ट्रिक यहाँ पर है कि वस्तु और प्रतिबिंब की विभिन्न स्थितियों को आप लिख लीजिए, अनंत सी से परे सी, सी एफ, एफ के बीच में और सी पर, तो क्रम से इसी प्रकार से लिख लिया। अब यहां पर देखिए सी पर अगर वस्तु रखी गई है तो सी पर ही प्रतिबिंब प्राप्त होगा। इसके बाद अब अनंत को यहां पर ले आइए, यह एफ पर बन जाएगा। फिर सी से परे अगर है तो सी और एफ के बीच बनेगा, सी और एफ के बीच में है तो सी से परे बनेगा, और अगर एफ पर है तो यह अनंत पर बनेगा। इन दोनों का इस्तेमाल करके आप बड़े आसानी से अवतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति को बता सकते हैं।